जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल के माध्यम से आज अधिकांश 80 प्रतिशत घर में जो समस्या उत्पन्न होती है, आज हम उन कारण को रिसर्च के माध्यम से निकालने के बाद आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। पंद्रह साल का पितृदोष से संबंधित अनुभव, उसका रस आज हम आपके सामने रख कर के आपको पिलाने का प्रयास करेंगे। क्योंकि पितृदोष के ऊपर तो दो दो सौ, तीन तीन सौ पेज की किताबें लिखी गई और आपके पास किताब को पढ़ने का समय नहीं है। और पढ़ लिया तो समझने का, समझ में नहीं आई। तो आज हम आपको बिल्कुल सादी, सिंपल भाषा में जीवन में जो कष्ट की उत्पत्ति हो रही है, अधिकांश आज के समय की बात कर रहा हूँ मैं, कल युग में, जो पिछले दस साल से बहुत से मनुष्यों को यहाँ उत्पन्न हो रही है, उसका समस्या का निचोड़ मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी बात समझ में आएगी और उसका उपाय भी आप अवश्य करोगे। परंतु जो भी उपाय करें, जो बताया जाएगा, विधि विधान से करें, फालतू पैसे बर्बाद न करें। तो पितृदोष, जैसा कि इसके शब्द से ही पता लगता है कि पितृ यानी कि जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग मर चुके हैं, एक पीढ़ी, दो पीढ़ी, तीन पीढ़ी, चार पीढ़ी, पाँच पीढ़ी, सात पीढ़ी तक, उन मनुष्यों के द्वारा जो श्राप दिया जाता है उसे पितृदोष कहते हैं, या उन मनुष्यों के द्वारा पाप कर्म करके मर गए। तो जिस कुल में मनुष्य उत्पन्न होता है उस कुल के पितृ यदि पापी रहे हो तो उस कुल में जो भी बच्चा या बच्ची उत्पन्न होगी, लड़का या लड़की उत्पन्न होगी, उसको पितृदोष की उत्पत्ति होती है। तो मनुष्य को जो पितरों ने पाप कर्म करके चले गए हो और देख रहे हैं कि हाँ स्वयं की पत्रिका में भी पितृदोष है, जो बच्चे उत्पन्न हुए हैं, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उनकी पत्रिका में भी पितृदोष है, तो समझ जाओ कि आपके पितृ जो है पाप कर्म करके मर गए, जिसका प्रायश्चित कर्म अब उन, उनको आने वाली पीढ़ी को भोगना पड़ता है।
तो अब क्या किया जाए? उन पापों का प्रायश्चित करो। परंतु जब पितृदोष होता है तो मनुष्य के पास प्रायश्चित करने के लिए पैसा नहीं होता है। तो वो प्रायश्चित कर्म कहाँ से करेगा? क्योंकि जीवन भर वो कष्ट भोगते रहता है और पैसा नहीं आता है, संघर्ष करता है, अपन पैसा नहीं आता है, आता है तो पैसा नहीं बचता है, तो कहाँ से प्रायश्चित कर्म करेगा, कहाँ से वो पूजा कराएगा, कहाँ पर दान धर्म करेगा? तो पितृदोष ऐसी चीज है कि यह सब दोषों में ऊपर है, सब दोषों का बाप कह लो, और यह एक अभिशाप है एक तरीके से। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाये स्वाहाये नित्यमेव नमो नमः। मनुष्य चाहे तो देवता और पितरों को, श्राप को अपनी भक्ति के बल पर, अपनी मेहनत के बल पर, अपनी शक्ति के बल पर, अपनी इच्छा शक्ति के बल पर उस पितृदोष से मुक्त भी हो सकता है, या फिर पूरे परिवार को, पूरे कुनबे को पितृदोष से मुक्त भी कर सकता है। बशर्ते कि अब उसको सही डायरेक्शन मिल जाए, सही व्यक्ति मिल जाए, करने वाले सही व्यक्ति मिल जाए, तो निश्चित तौर से उसके जीवन में तो उजाला होगा ही होगा, परिवार के अन्य सदस्यों के जीवन में भी उजाला होगा। ज्योतिष शास्त्र में भी पितृदोष को अभिशाप बताया है और वास्तुशास्त्र में भी पितृदोष को अभिशाप बताया है, क्योंकि इसकी चपेट में केवल एक व्यक्ति ही नहीं आता है। क्योंकि पितृदोष यदि मुखिया को लगा हुआ है तो उसके परिवार के नीचे में जितने भी उसके होंगे, बेटे होंगे, बहू होंगे, लड़की होगी, सबको उस पितृदोष का नुकसान सहन करना पड़ता है। मतलब मुख्य व्यक्ति के साथ साथ पूरे परिवार की जिंदगी के साथ में यह पितृदोष बेरहमी से पेश आता है। अब मैं बेरहमी शब्द का प्रयोग कर रहा हूं, मतलब बेरहम, यानी आगे मैं खुलासा करने वाला हूं कि किस तरीके से वो बेरहम हो जाता है, क्योंकि आपके कुल के बड़े बुजुर्ग पितृ जो पाप कर्म करके चले गए, उस पाप कर्मों का कुछ हिस्सा उस कुल में उत्पन्न होने की वजह से आपको भी भोगना पड़ता है। चाहे आपने पाप कर्म नहीं किया, परंतु आप हो सकता है उसी पितृ में से उत्पन्न होकर के वापस आ गए हो कि एक पीढ़ी पहले या दो पीढ़ी पहले या तीन पीढ़ी पहले आपने पाप कर्म कर लिया था, परंतु आपको भोगने के लिए उस पितृ कर्म जो पाप कर्म किया था उसको भोगने के लिए, उन कर्म को दोषों को भोगने के लिए आपने वापस इस कुल में जन्म ले लिया हो और पितृ दोष की उत्पत्ति हुई हो, तो आपको वही पाप कर्मों का फल इस जन्म में भोगना पड़ता है। तो ये पितृदोष जो है केवल एक व्यक्ति का दोष नहीं लगता है, पूरे परिवार की जिंदगी के साथ में बेरहमी से पेश आता है। जब पितृदोष हो जाता है तो परिवार का परिवार कर्ज में डूब जाता है, कर्ज चढ़ जाता है, क्योंकि पितृदोष की वजह से घर में धन नहीं आता है। इसका मतलब यह हुआ कि आपके पूर्वजों ने पिछले गरीब व्यक्तियों का धन संपत्ति को जानबूझ करके अपने नियंत्रण में किया है, इसलिए पितृदोष लग जाता है। कोई ना कोई पाप कर्म किया है, ऐसा पाप कर्म जो अक्षम्य अपराध होता है। किसी गरीब की संपत्ति को अपने अंटे में कर लेना, किसी गरीब की भगा देना और अपने अधिकार क्षेत्र में कर लेना भी पाप कर्म की श्रेणी में आता है। इसीलिए धन की प्राप्ति नहीं होती है, क्योंकि आपने किसी दूसरे का धन लूटा हो। तो कर्ज से परेशान रहते हैं, यानी ऋण में आपको जीना पड़ता है, ब्याज के ऊपर ब्याज देना पड़ता है। यह भी पितृदोष की वजह से ही होता है। और पितरों की मुक्ति नहीं कराई। पुराने जमाने में किसी के यहाँ बच्चे पैदा नहीं होते तो वो व्यक्ति जो अपनी कमाई रहता था आपको दे जाता था परिवार वालों को, परिवार वालों ने उसके निमित्त पूजन अर्चन नहीं किया, दान धर्म नहीं किया, भागवत जी नहीं कराई, पिंडदान तर्पण नहीं किया, तो वही आत्मा, उस कुल की वही आत्मा जो तड़पती है अपनी मुक्ति के लिए, वही आत्मा आपको परेशान करती है और कर्ज में तो ला ही देती है, ब्याज पर ब्याज भी देना पड़ सकता है। और ऐसी टेंशन की वजह से आपको तरह तरह की बीमारियां लग जाती है और ऐसी बीमारियां लग जाती है जो लाइलाज होती है। तो बीमारियों में भी पैसा जाता है, वो ब्याज का पैसा जो ब्याज पे उठा करके लाते हो वो बीमारी खा जाती है और आपके उन्नति नहीं हो पाती। आप उन्नति के लिए पैसा लेकर के आते हो कि शायद मैं धंधा पानी करूंगा, परंतु धंधा पानी नहीं करते हो, दुकान में पैसा नहीं लगाते हो और कोई व्यक्ति बीमार पड़ जाता है और पैसा बीमारी में चला जाता है। तो एक तो कर्जा चढ़ जाता है, ब्याज पर ब्याज चढ़ जाता है, बीमारियों से परेशान होने लगते हैं और एक और चीज होती है जो मैंने क्या कहा आपको, वो पूरे परिवार के ऊपर बेरहमी से मारता है। तो बेरहमी से कैसे मारेगा? चाहे लड़का हो या लड़की हो, उसे औलाद कहते हैं। तो औलाद जो है वो बाप की दुश्मन बन जाती है, माँ की दुश्मन बन जाती है। एक बेटी है वो माँ के खिलाफ चली जाती है, बेटा बाप के खिलाफ चला जाता है, उसे तो दुश्मन कहते हैं। तो ये औलाद जो होती है ये माँ बाप के खिलाफ हो जाती है, ये पितृदोष की ही श्रेणी का एक भाग होता है। तो किसी के यहाँ पर भी माँ देख लेना आप, तो यदि बेटा बाप की नहीं सुनता हो और बेटी माँ की या बाप की नहीं सुनती हो, अपनी मर्जी से चलती हो, तो समझ जाना कि उसके घर के अंदर पितृदोष की उत्पत्ति है, यानी कि वह परिवार अब आगे जाकर के वंश वृद्धि नहीं करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा एक पीढ़ियों में और बच्चे पैदा होंगे, उसके बाद विवाह होना बंद हो जाएगा, बच्चे पैदा होना बंद हो जाएंगे और उस कुल का नाश हो जाएगा। तो मैं कहता हूं घबराते क्यों हो और डरते क्यों हो? पितृदोष के बहुत से उपाय हैं, उनका पालन करो। दिल से करो, दिमाग से करो, समर्पण भाव से करो और मन से करो, आत्मा से करो। निश्चित तौर से पितृ एक समय ऐसा आएगा कि प्रसन्न होंगे, बशर्ते कि आपको यह मालूम हो कि मुझे क्या उपाय करना है और कब उपाय करना है, किस समय उपाय करना है। तो पितृ दोष से आपको निश्चित तौर से मुक्ति मिल सकती है, क्योंकि जो पितृ तड़प रहा है, जो आत्मा तड़प रही है, जो नाग योनि में चली गई है, जो सर्प योनि में चली गई है, जो प्रेत योनि में चली गई है, जो चांडाल योनि में चली गई है, उन सब की मुक्ति कराना पड़ती है। तब जाकर के आप प्रेत दोष से मुक्त होते हो और पितृ दोष से मुक्त होते हो। और आपके पितरों के द्वारा, बड़े बुजुर्गों के द्वारा जो किए गए पाप कर्म हैं, उनका इस जन्म में तुम प्रायश्चित करो उनके निमित्त, तो आपको इस पितृ दोष से मुक्ति मिल सकती है। अन्यथा एक पीढ़ी के बाद में, केवल एक पीढ़ी के बाद में आपके वंश का नाश हो जाएगा। आपके यहाँ बच्चे पैदा नहीं होंगे, विवाह ही नहीं होगा तो बच्चे पैदा कैसे होंगे? तो मैं कहने जा रहा था कि औलाद यदि दुश्मन बन जाए माता पिता की, तो समझ जाओ पितृदोष है। और जब औलाद युवा अवस्था में आती है, जवानी में आती है, तो अपनी मद मस्त के अंदर जो संतान होती है वह बुढ़ापे में जाने वाले जो उनके माता पिता होते हैं उनके साथ शत्रु जैसा व्यवहार करते हैं।
मतलब माता पिता को अपना शत्रु मानने लग जाए यदि बा, बा मतलब बेटा और बेटी, यदि एक बेटी अपने माता पिता को शत्रु मानने लग जाए और एक बेटा अपने माता पिता को शत्रु मानने लग जाए तो समझ जाओ पितृदोष हो गया है। ये पितृदोष के लक्षण बता रहा हूं मैं। और आजकल 80% घर में ये मैं देखता हूं कि एक बेटा अपने माता पिता का कहना नहीं मानता है और एक बेटी भी माता पिता का कहना नहीं मानती है, अपनी मर्जी से पढ़ती है, अपनी मर्जी से विवाह करती है, अपनी मर्जी से लिव इन रिलेशनशिप में रहती है, चरित्रहीन हो जाती है या बेटा चरित्रहीन हो जाता है, उसको भी पितृदोष कहते हैं। और यदि बेटी चरित्रहीन हो गई, बेटा चरित्रहीन हो गया, तो पितृदोष और बढ़ जाता है। वो उन कष्टों के अंदर और नमक मिर्च लगा करके आग भपकाने का काम करता है। तो इसी को पितृदोष कहा जाता है। माता पिता की हर बात का उन्हें वो बच्चे जो दुश्मन बन गई है औलाद, वह उन्हें उल्टा जवाब देती है। यानी औलाद यदि माता पिता को उल्टे जवाब देने लग जाए तो समझ जाओ पितृदोष की उत्पत्ति हो गई है। अब उस लड़के का भाग्य कटना प्रारंभ हो गया है, यह उसकी सूचना है। यदि बेटी बाप को और मां को जवाब देने लग जाए, कई बार हाथ उठा लेते हैं, तो भी समझ जाओ अब उसका भाग्य की कैंची, भाग्य के ऊपर कैंची चलना प्रारंभ हो गई है। ईश्वर का खेल निराला है, उसी को समझने का प्रयास करो। और हमने तो ये भी देखा है, ये रिसर्च की बात मैं कर रहा हूं सब आपके सामने, कि उनको माता पिता को उल्टा जवाब देना है वहां तक तो ठीक है, वो बच्चे अपने माता पिता को रुला देते हैं। और कई बार तो रुलाना भी बात अलग हो गई है, वो माँ बेटे बात नहीं करते, बाप बेटे बात नहीं करती है, माँ बेटी बात नहीं करती है, बहन भाई से बात नहीं करते, ये सब भी पितृदोष की वजह से होता है। तो अब भी समय है, यदि तुम्हारे यहाँ पर ऐसी कोई घटना घटित हो रही हो जो मैं बोल रहा हूँ रिसर्च के दौरान जो मुझे प्राप्त हुई है, तो समझ जाओ पितृदोष है, उसकी मुक्ति कराओ, पितृदोष की शांति कराओ, पितृदोष के लिए पूजन करवाओ। और कौन सा पूजन कराना है वो हम आगे आपको बताने वाले हैं, जिससे हंड्रेड परसेंट दो तीन बार पूजा कराने पर आपके पिछले जन्म के आपके जो पितृ हैं जो चले गए हैं, जिनने पाप कर्म करके मर गए हैं, उनका जो दोष है वो दोष आपको भोगना पड़ रहा है तो आपको नहीं भोगना पड़ेगा, आपके कुल को नहीं भोगना पड़ेगा, यदि आपने प्रायश्चित कर्म कर लिया तो। हमारे यहाँ पे शास्त्रों में इस मामले में सब चीज लिखा हुआ है और बताया हुआ है।
तो जो औलादें माता पिता से बातचीत करना बंद कर देती है, शहर छोड़ करके दूसरे शहर में चले जाते हैं, अपनी पत्नी के साथ गुलछर्रे उड़ाते हैं, उनका भी वंश का नाश हो जाता है। और जिस समय माता पिता को किसी बेटे की आवश्यकता होती है, उस समय बेटा घर छोड़ करके चला जाता है, अकेला रहने लगता है, उसका विवाह हो गया तो पत्नी बच्चे लेकर के भाग जाता है, तो समझ जाओ पितृदोष की उत्पत्ति हो गई है। और ऐसे समय पे उन बुढ़े माता पिता पर जो बीतती है वह वही वृद्ध व्यक्ति ही जानता है, और दूसरा व्यक्ति तो इसको समझ ही नहीं सकता है, क्योंकि वृद्ध व्यक्ति को क्या चीज की आवश्यकता होती वह वही जानता है, जो जवान है उसे थोड़ी मालूम है कि एक बुढ़े व्यक्ति को कितना दुख होता है, किस जगह दुख होता है, किस जगह उसको सहायता की आवश्यकता होती है। तो जो मैं कह रहा हूं वह बकवास लगेगा आपको और झूठी बात लगेगी। तो हमारे पूर्वजों के द्वारा जो गलतियां की गई, पूर्वज यानी हमारे दादा, परदादा, परम दादा, परम दादा के ऊपर भी और कोई दादा रहा हो, तो उनके द्वारा चाहे हत्या की गई हो किसी की, किसी के साथ बलात्कार किया गया हो, किसी की धन संपत्ति को हड़प लिया हो, निर्वंशी की जमीन को कब्जा कर लिया हो, मंदिर तोड़ दिया हो या मंदिर बनाने में रोड़े अटकाया हो, हरे भरे वृक्षों को काटा हो, पीपल के वृक्ष को काटा हो, रसदार फल, फल आने वाले यदि वृक्षों को काटा हो, तो उनका भी फल आपको भोगना पड़ेगा, क्योंकि आप उस कुल के अंदर उत्पन्न हुए हैं। तो जिस कुल में मनुष्य उत्पन्न होता है, यदि उस कुल के अंदर पुण्यवान मनुष्य पैदा हुए हों पहले, तो मान करके चले वंश वृद्धि होगी और उस कुल के अंदर सुख समृद्धि शांति आएगी। अन्यथा पितरों के द्वारा किए गए पाप कर्मों का फल आने वाले पुत्र को, पौत्र को भोगना ही भोगना पड़ता है और कई बार तो वंश का ही नाश हो जाता है। तो पूर्वजों के द्वारा की गई गलती और उनके द्वारा किए गए गुनाह यानी पाप कर्मों का भुगतान करना ही करना पड़ता है। अब ये हमें क्यों भोगना पड़ता है उसका भी कारण बता रहा हूं मैं कि पूर्वजों की संपत्ति जो पीढ़ी दर पीढ़ी बंटवारे में बेटे बेटियों बेटे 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 को मिलती आती है, उनके साधन पर हम अपना अधिकार समझते हैं। तो मैं कहता हूं यदि आपको पितृदोष से मुक्ति लेना हो तो अपने पूर्वजों की संपत्ति, अपने बाप की संपत्ति का एक चावल का दाना भी लेकर के मत आना, तो पितृदोष से आप मुक्त हो सकते हो।
तो पूर्वजों की संपत्ति पर यदि आप अपना हक मानते हो, अपना अधिकार मानते हो और गर्व से उन चीज़ों का भोग करते हो, चाहे वो खेती किसानी क्यों ना हो, चाहे वो खेत ही क्यों ना हो, चाहे वो पुराने ज़माने के मकान ही क्यों ना हो, चाहे वो महल ही क्यों ना हो, चाहे पुराने ज़माने के सोने चांदी को बेच करके तुम्हारे पिताजी ने तुमको पढ़ाया लिखाया हो, तुमने उसका भोग किया है, तो पितृदोष की उत्पत्ति तो होगी ही होगी। तो यदि हम पितरों की संपत्ति को गर्व से भोग करते हैं तो उनके द्वारा किए गए पाप कर्म, उनके द्वारा किए गए गुनाह, उनके द्वारा किए गए अपराध, उनके द्वारा की गई गलती की सजा भी आपको भुगतना पड़ेगी, क्योंकि आप उन पितरों के द्वारा छोड़ी गई धन संपत्ति, जमीन जायदाद, सोने चांदी का आप भोग कर रहे हो। अब शायद दिमाग की घंटियां आपकी खुल गई होगी कि बाप दादा की प्रॉपर्टी को यदि हिस्सेदारी मांगोगे और भोग करते हो और उसमें से पैसा लेते हो तो समझ जाओ आपको अपने बाप दादाओं के लिए श्रीमद् भागवत कथा महापुराण कराना ही कराना है। और यदि नहीं कराओगे, नारायण बलि नहीं कराओगे, त्रिपिंडी श्राद्ध नहीं कराओगे, तो पितृदोष की उत्पत्ति होगी होगी, क्योंकि आपने बाप दादाओं की प्रॉपर्टी को भोगा है, उनके पैसे से आपने अपनी दुकानदारी चलाई है, या उनके पैसे से आपने अपनी पत्नी के लिए हीरो का हार बनवा दिया, या फिर आपने उस धन संपत्ति से अपना मकान बना लिया। वो आपकी कमाई नहीं हुई, वो उन पितरों की कमाई थी जो पाप कर्म करके मर गए। तो ये संपत्ति भी पाप कर्म की संपत्ति मानी जाती है। तो पापी के द्वारा कमाई गई संपत्ति को यदि भोग करोगे तो उसके पाप का असर आपके ऊपर भर भी आएगा, आपके परिवार के ऊपर भी आएगा। तो पितरों के द्वारा किए गए गुनाह का फल तो भोगना पड़ेगा। यहां हमारी मर्जी थोड़ी चलती है। इसके अंदर ईश्वर परमपिता परमात्मा अपनी जिम्मेदारी अच्छे से निभाता है। उसे मालूम है किस व्यक्ति को कहाँ पर पैदा करना है और किस व्यक्ति ने कौन सा पाप कर्म किया था, जिसको किस किसको किस कुल में उत्पन्न करना है। किसी की प्रेत की मजाल नहीं कि वो अपनी मर्जी से किसी भी कुल में उत्पन्न हो जाए। और पूर्वजों की जो गलतियां होती है, जब उसको वर्तमान पीढ़ी दोहराती वैसी ही गलतियां, तो पितृ दोष और ज्यादा तीव्र गति से बेरहमी से सबको मारती है और कई बार तो पूरा का पूरा परिवार ही आत्महत्या कर लेता है। ये पूरे का पूरा परिवार आत्महत्या क्यों कर लेता है? ये पूरा का पूरे परिवार जहर क्यों खा लेता है? पूरा का पूरा परिवार एक साथ फांसी क्यों लगा लेता है? पूरा का पूरा परिवार एक साथ ट्रेन के सामने क्यों कूद जाता है? ये सब पितृदोष की वजह से होता है।
तो पूर्वजों ने जो गलतियाँ की है, उन गलतियों को आपको दोबारा से नहीं करना है। अब पूर्वजों ने कौन सी गलती करी थी, वो भी हम आगे आपको बताते हैं। तो हमें सबसे पहले अपने आप में सुधार करना है। हमें आप में सुधार करने के लिए करेंगे तो सजा भी कम मिलेगी और हम हम जो है उन्हीं गलतियों को, जैसे किसी के घर की बहन बेटियों के साथ अत्याचार कर रहे हैं। अब कौन कौन सी गलती है जो मैंने कहा ना कि मैं गिनाने जा रहा हूँ कि आपके पूर्वजों ने कौन कौन सी गलती करी होगी जिसकी वजह से आपको पितृदोष भोगना पड़ रहा है। आपके यहाँ शादी ब्याह नहीं हो रहे हैं, आपके पढ़ाई लिखाई होने के बावजूद भी सर्विस नहीं मिल रही है और आप खून के आँसू रो रहे हो क्योंकि विवाह नहीं हो रहा है। लड़की के लिए तरस रहे हो, औरत के लिए तरस रहे हो, वंश वृद्धि के लिए तरस रहे हो, तो ये क्या है? क्या संसार में औरतें कम पड़ गई? नहीं। आपके पास पैसा है, ज्ञान है, डिग्री है, सरकारी सर्विस भी है, परंतु आपका विवाह नहीं होना भी भयंकर पितृदोष की ओर इशारा करता है। तो आपके बड़े बुजुर्गों ने कौन-कौन से पाप कर्म किए होंगे वो भी हम आपको बता देते हैं। कौन से पाप कर्म? कि यदि आपने किसी की बहन बेटियों के साथ अत्याचार किया हो तो आपका पितृदोष और बढ़ जाएगा। यदि आप किसी मनुष्य या किसी परिवार के साथ में दुर्व्यवहार करते हो तो भी आपका पितृदोष और बढ़ जाएगा। अपने ही घर की बहू बेटियों के और महिलाओं के ऊपर आप जुल्म करते हो आज की तारीख में, तो समझ जाओ पितृदोष और बढ़ जाएगा। तो आपको ऐसा कोई व्यवहार नहीं करना है, क्योंकि मैंने कई घरों में देखा है कि बच्चे जब मस्ती करते हैं, खेलते कूदते हैं, तो पिता आकर के बिना वजह उन्हें मारने लगता है। अरे बच्चे हैं, खेलेंगे कूदेंगे, एक दूसरे को मारेंगे, लड़ेंगे भी, रोएँगे भी, पर उसमें माता पिता को बच्चों के ऊपर हाथ नहीं उठाना चाहिए और विशेष तौर से कन्याओं के ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि कन्याओं को देवी माँ माना गया है, कन्या पूजन होता है। तो घर के किसी बहन बेटियों के साथ में यदि अत्याचार करते हो, आप किसी के साथ दुर्व्यवहार करते हो, अपने घर की बहू बेटियों के ऊपर, महिलाओं के ऊपर जुल्म करते हो, अपने घर की बहन बेटियों पर जुल्म करते हो, आप कन्या भ्रूण हत्या करते हो, और चरित्रहीनता के कार्य करते हो, पराई स्त्री के साथ में आप सोते हो, पराई स्त्री के साथ रेप करते हो, उनकी हत्या कर देते हो, किसी का हक मार देते हो, किसी का हक छीन लेते हो, चोरी कर लेते हो, लूट कर लेते हो, डकैती कर लेते हो, जो ये जो सदियों पुराने कृत्यों की सजा का भुगतान भी उन्हीं संतानों को करना होता है। मतलब ये जो कर्म है आपके, हो सकता है पूर्वज भी करके मर गए हो, उन्हें सजा नहीं मिली हो और आप भी कर रहे हो, तो फिर तो डबल तरीके से वो पितृदोष आपको परेशान करता है। और हमारे यहाँ पे आजकल कलयुग चल रहा है। इस कलयुग में अधिकतर पितृदोष चरित्रहीनता की वजह से होता है, क्योंकि देर से शादी कर रहे हैं आजकल, चाहे लड़का हो या लड़की हो, देरी से शादी करती है, देरी से विवाह कर रहे हैं, लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, तो इसे चरित्रहीनता ही कहा जाता है। और आज के जमाने में मनुष्य जो है अपने चरित्र को लेकर ज्यादा तवज्जो नहीं देता है। एक लड़की भी है, पढ़ने चली गई किसी दूसरे शहर में, तो वहां पर वो लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग गई। एक लड़का भी पढ़ने के लिए कहीं दूसरी जगह चला गया, अपना शहर छोड़कर किसी बड़े शहर में, तो वहां पर भी लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग गया। तो यानी चरित्रहीनता होने लग गई है, यानी अपने चरित्र के ऊपर ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं और किसी के भी साथ फिजिकल रिलेशनशिप बना लेते हैं। और उसी की वजह से आजकल जो शादियां नहीं हो रही है तीस तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल, ये सिर्फ और सिर्फ पितृदोष की वजह से हो रही है, क्योंकि बच्चे पैदा नहीं करना है। बच्चे पैदा होंगे तो वंश वृद्धि होगी, वंश वृद्धि तो करना ही नहीं क्योंकि पितृदोष है। तो यही सब कारण होते हैं कि अधिकतर लोगों की कुंडली में पितृदोष होता ही होता है। आज के जमाने में पितृदोष होना बहुत सामान्य बात हो गई है। तो बच्चे को यह सिखाया जाए माता पिता के माध्यम से कि पितृदोष का शमन करो, तुम्हें कौन कौन से नियम कानून का पालन करना है। परंतु माता पिता तो बच्चे को सिर्फ नोट छापने की मशीन बनाने में लगे रहते हैं। हाय पढ़ाई, हाय पढ़ाई, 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 बस, और कुछ नहीं करते हैं। उन्हें नहीं मालूम कि भारतीय संस्कार संस्कृति क्या है, हमारे वंश का आगे बढ़ाने वाला जो है उसको आप हमारे संस्कार संस्कृति को बताते ही नहीं हो, परंपराओं को नहीं बताते हो, रीति रिवाज को नहीं बताते हो, प्रथा को नहीं बताते हो, जिसके फल स्वरूप भी पितृदोष और ज़्यादा तेज गति से मारता है।
हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है कि समय समय पर दान पुण्य करते रहना चाहिए, अमावस्या को दान करना चाहिए, सीधा दान चाहिए देना चाहिए, पूर्णिमा को सीधा दान देना चाहिए, ग्रहण के बाद दान देना चाहिए। ये पुण्य करने के लिए कहते हैं। और शास्त्रों में यह भी लिखा हुआ है कि हमेशा अपना चरित्र सुधार करके रखो, अपना चरित्र का ध्यान रखो, ताकि पितृ दोष अधिक पीड़ा नहीं दे सके। क्योंकि जो मनुष्य दान धर्म नहीं करता, जो मनुष्य अपना चरित्र खराब रखता है, उसके ऊपर पितृदोष और बढ़ता जाता है। और आज के जमाने में कोई बताने वाला नहीं है। तथाकथित कथावाचक जो आजकल ये जगह जगह कथाएँ करने के लिए बड़े बड़े लिपा पोती करके बैठ जाते हैं, वृहनला जैसे बैठ जाते हैं, हजार प्रकार के कॉस्मेटिक क्रीम पाउडर लिपस्टिक लगा करके बैठ जाते हैं। ये कभी भी पितृदोष के ऊपर बात नहीं करते हैं, क्योंकि यदि पितृदोष पे बात करेंगे तो वहां औरतों को कैसे नचवाएंगे। तो कभी भी ऐसे जहां पर भागवत जी हो रही हो वहां पर स्त्रियों को नहीं नाचना चाहिए। तो हम चल रहे थे पितृदोष के ऊपर, तो कोई जरूरी नहीं कि आपने ही अपने जन्म में गुनाह किया हो तभी आपको पितृदोष परेशान करेगा। नहीं, आपकी कोई गलती नहीं होने पर भी आपको कोई भी पितृ जो जा चुका है वह प्रेत रूप में है, वह आपकी बारह बजा सकता है, वह आपको कष्ट दे सकता है। क्योंकि कुंडली में पितृदोष मौजूद हो तो कोई भी प्रेत आकर के आपको नुकसान दे सकता है। यानी कहने का अर्थ यहां पर यह है कि यदि कुंडली में पितृदोष हो तो करेगा कोई भरेगा कोई, ये मान करके चले। करे कोई भरे कोई का नियम इंसान के कर्म और जीवन पर लागू होता है। इसीलिए हमेशा जो है शुभ कर्म पर ही ध्यान देना चाहिए, अच्छे कर्म करो और कोशिश करना चाहिए कि कम से कम हम अपने साथ में कुछ लोगों का जीवन में भला करके चले जाएं।
आप आज के ज़माने में, कलयुग में जो पितृदोष हैं उसके बहुत सारे संकेत हैं। कुछ तो मैंने आपको बता ही दिए, अब आगे और बताने जा रहा हूं। बहुत रिसर्च करने के बाद में यह मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। बहुत मशक्कत की है, जिंदगी में बहुत रस निकाला है इस चीज के ऊपर, और वो रस हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। अब हम आज के ज़माने में जो पितृदोष बहुत तेज़ी से घर में पैर पसार रहा है, उसके कुछ उदाहरण मैं आपके सामने रख रहा हूँ, क्योंकि मैं आए दिन पितृदोष वाले व्यक्तियों से मिलता रहता हूँ, उनके घर पर भी जाता रहता हूँ, और उनके यहाँ जो ऊपरी बाधा, तंत्र बाधा, काला जादू होता है उसको हटाने के लिए भी जाता रहता हूँ। तो जब वहाँ पे जाते हैं तो पता लगता है कि ये तो पितृदोष की वजह से है, किसी ने कुछ नहीं किया। तो चलते हैं आगे, आपको और संकेत बताता हूं मैं कि पितृदोष के क्या संकेत होते हैं। तो पैसा इकट्ठे करो, श्रीमद् भागवत कथा महापुराण पितरों के निमित्त कराओ और जिंदगी में चार पांच बार कराओ ताकि आप पितृदोष से मुक्त हो सके और आपके बच्चे खुशहाल हो सकें और आपका वंश चल सके। अन्यथा किसी की ताकत नहीं जो आपके यहाँ वंश में वृद्धि कर सके। लड़कियां ही लड़कियां उत्पन्न होगी, लड़का उत्पन्न नहीं होगा। लड़का उत्पन्न होगा तो वो माता पिता से शत्रुता रखेगा, छत्तीस का आंकड़ा रहेगा, वो माता पिता को गाली देगा, आपके मुंह से भी फिर उसके लिए हाय बद्दुआ निकलेगी। इसको भी पितृदोष कहते हैं। यदि घरों में, मैं कई घरों में देखता हूं, आए दिन जब चाहो तब खाना खाते वक्त, नहाते वक्त, पूजा करते समय घर में झगड़ा होता है, क्लेश होता है, पति पत्नी में झगड़ा हो जाता है, पिता पुत्र में झगड़ा हो जाता है और अशांति तो बनी रहती है। तो घरों में जो क्लेश हो रहा है, अशांति हो रही है, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाते रहते हैं, भाई भाई में मन मुटाव की स्थिति उत्पन्न होने लगी है, भाई बहन में मन मुटाव की स्थिति उत्पन्न होने लग गई है, आपस में दोनों के बीच में बातचीत बंद हो गई। अरे चार जने हैं, वो चार जने एक दूसरे से बात नहीं करते, एक ही छत के नीचे रहते हैं परंतु बात नहीं करते हैं, एक दूसरे को देखकर खुश होने के बजाय नाराज होते हैं और जगह बदलकर बाहर जाना पड़ता है। घर में बात बात पर चीख चिल्ला करके बातचीत करते हैं, एक दूसरे को गालियां निकालते हैं। ये सब पितृदोष की निशानी है। कोई तंत्र विद्या नहीं होती है। ये आपके बड़े बुजुर्गों द्वारा पाप कर्म करके मर जाने की वजह से आपको ये भुगतना पड़ता है। और आप सोचते किसी ने हमारे यहाँ पे चौकी बिठा दी, किसी ने हमारे यहाँ पे तंत्र विद्या कर दी कि हम तो पहले बहुत अच्छे से रहते थे, सब में आपस में प्रेम था, अब एक दूसरे के शत्रु हो गए, विद्वेषण की क्रिया कर दी। फालतू में बिना वजह परिवार के सदस्य को बदनाम कर देते हो, तांत्रिक लोगों को बदनाम कर देते हो, अघोरी ओघड़ लोगों को बदनाम कर देते हो, शमशान में रहने वाले मनुष्यों को बदनाम कर देते हो। अरे पहले अपने गिरेबान में झांक करके देखो, अपनी जन्म कुंडली को चेक करवा करके देखो किस किस को पितृदोष है। तो किसी पे इल्जाम लगाने के पहले दस बार सोच लो कि पहले हमारे में तो कोई गलती नहीं है। अगर घर में बड़े हो रहे बच्चों का समय बीत जाने के बावजूद भी न तो सगाई हो रही है, न शादी हो रही है और न ही कोई बात बन रही है, तो भी समझ जाओ ये भयंकर पितृदोष की ओर सूचना दे रहा है। अब इस पितृदोष से मुक्ति के लिए वही चीज कि तीन चार बार श्रीमद् भागवत कथा महापुराण आपको कराना है और नारायण नागबली की पूजा कराना है और हो सके तो त्रिपिंडी श्राद्ध भी करवाना पड़ेगा, तब जाकर के पितरों की शांति होगी, पितरों की मुक्ति होगी। और जो पितृ प्रेत योनि में चले गए हैं, जो पितृ नाग योनि में चले गए हैं, जो पितृ पिशाच योनि में चले गए हैं, उनको भी मुक्ति दिलाना पड़ेगी। इसके लिए एक बार की पूजा से काम नहीं चलेगा। मान लो चार पांच पितृ ऐसे हो गए जो पाप कर्म करके चले गए हैं, तो उन सब की मुक्ति के लिए अलग अलग कई बार भागवत जी कराना पड़ सकती है। यह अल्टीमेट उपाय है श्रीमद् भागवत कथा पुराण पितरों के निमित्त कराना, परंतु विधि विधान से करवाना है। और पितृ कई बार भागवत जी सुनने के लिए नहीं आते हैं तो आपकी भागवत जी बेकार हो जाती है, पितृ सुनते ही नहीं है, मुक्ति का अधिकार ही नहीं लेते हैं। तो आपको ऐसे एक्सपर्ट व्यक्ति को भी बुलाना है जो पितरों को आह्वान करके विधि विधान से बुला करके बिठा करके बांध दें, ताकि वह सुन सके। अब जैसा कि मैंने बताया कि यदि बड़े होते जा रहे हैं बच्चे हैं, 20, 22, 25, 30, 35, 40 हो गई और न तो शादी हो रही न शादी की कोई बात चल रही है, तो आप लोग बा क्या सोचते हैं, अरे हमारी तो शादी बांध दी, मांगलिक कार्यक्रम बांध दिया, हमारे भाई ने बांध दिया, हमारी भाभी ने बांध दिया, हमारी चाची ने बांध दिया। अरे स्त्रियों को बदनाम कर देते हो।
तंत्र को बदनाम कर देते हो। अरे तंत्र शिव जी के द्वारा प्राकट किया गया है। शिव जी ने अच्छे काम के लिए तंत्र का प्रयोग बताया था, न कि बुरे काम करने के लिए। परंतु आप यदि तंत्र को बदनाम करते हो तो आप भोलेनाथ की अकृपा भी आपको प्राप्त होती है और कष्ट की प्राप्ति होती है। जब आप जानते नहीं हो कि तंत्र किसने किया, अपनी आंखों से आपने नहीं देखा, तो किसी के पर इल्जाम मत लगाओ, और गलत इल्जाम लगाओगे तो फिर पाप कर्म की उत्पत्ति होगी। अब दूसरी चीज, पितृदोष का दूसरा संकेत, विशेष संकेत मैं बताने जा रहा हूं कि बच्चों की शादी होकर बार-बार टूट जाए। मतलब अपने यहाँ बेटा है, एक ने एक शादी करके ले आया, एक साल तक रही, छूट गई, फिर उसने दूसरी शादी कर ली, वो भी छोड़ के चली गई। या वैवाहिक जीवन में आए दिन सुबह शाम भयंकर क्लेश की उत्पत्ति हो तो समझ जाओ पितृदोष है। यदि आपकी लड़की का विवाह हो गया और लड़की साल दो साल बाद एक बच्चा लेकर के आ गई तो भी समझो पितृदोष की उत्पत्ति है। तो बच्चों की शादी होकर बार बार टूट जाए और वह वापस घर में आ जाए, घर में आने पर फिर क्लेश की उत्पत्ति होने लग जाए तो समझ जाओ पितृदोष हो गया है। अगर घर में बच्चे ही पैदा नहीं हो, बाप रे बाप, या बड़े हो रहे बच्चे अगर माता पिता से हर बात बात पर बहस करने लग जाए, वाद विवाद करने लग जाए, माता पिता की बातों को अनसुना करने लग जाए, घर के रीति रिवाज को नहीं मानने लगे, घर के संस्कारों पर वो हंसने लगे और उन्हें मानने से इनकार कर दे, तो समझ जाओ भयंकर पितृदोष की उत्पत्ति है, यानी कि अब आपके वंश का नाश होने वाला है। होगा ही होगा, क्योंकि आपने अपने बच्चों को बचपन से जो संस्कार, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज, मान्यता, प्रथा थी, उनको बताया ही नहीं। अब बड़े होने पर आप बताओगे तो वो थोड़ी मानने वाले। जब मटका पक चुका है, अब उस मटके में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। उसी प्रकार से जब बच्चा कच्चा होता है, कच्ची मिट्टी होती है, उसको वहीं से सिखाना पड़ता है ताकि वो धीरे धीरे पकते पकते पूर्ण रूप से पक जाता है। तो वह सब संस्कार, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज, मान्यताओं को मानता है। अन्यथा कुल देवी देवता की पूजा के लिए नहीं जाता है, पितरों की पूजा के लिए नहीं जाता है और भगवान की पूजा भी नहीं करता है।
एक और एक और संकेत दे देता हूँ मैं आपको पितृदोष का। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि यह रस मैं आपको पिछले 20 साल के रिसर्च के दौरान जो मेरे द्वारा ज्ञान प्राप्त किया गया है, विभिन्न अलग अलग घरों में जाकर के, उसके रस को मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। अच्छे से सुनिएगा और इलाज अवश्य करवाइए। एक ही इलाज है, किसी और के ऊपर इल्ज़ाम मत लगाइए कि किसी ने कुछ हमारे यहाँ तंत्र विद्या कर दी, किसी ने हमारे ऊपर प्रेत छोड़ दिया, किसी ने जिन जिन्नात छोड़ दिया, कुछ नहीं होता है। आपके पूर्वज पाप कर्म करके चले गए, उन पाप कर्मों का फल आपके कुल में जो भी उत्पन्न होगा उसे भोगना पड़ता है। बस इसी को पितृदोष कहते हैं। अब यदि आपको <coughs> यह ज्ञान मिल रहा है कि हम अपने पूर्वजों के द्वारा किए गए पाप कर्मों को कैसे माफ़ी लें, तो मैं बता रहा हूँ कि बार बार हर साल, हर साल की बात कर रहा हूँ मैं, प्रति वर्ष पितरों की मुक्ति के लिए, पितरों की शांति के लिए, पितरों के मोक्ष के लिए श्रीमद् भागवत कथा महापुराण आपको अलग अलग तीर्थ स्थान पे जाकर के करा लो, जहां पर पितरों की मुक्ति होती है, प्रेतों की मुक्ति होती है, पिशाचों की मुक्ति होती है। जैसे हरिद्वार में एक विशेष स्थान है जहां पर भागवत जी कराने पर पितरों की मुक्ति होती है, पिशाच मोचन तीर्थ गया जी में होती है भागवत जी कराने पर, हरिद्वार में होती है, इलाहाबाद में कराने से होती है। तो ऐसे पवित्र स्थल पर जाकर के आपको श्रीमद् भागवत कथा महापुराण कराना है कई बार, और नारायण बलि भी कराना है, त्रिपिंडी श्राद्ध भी करवाना है, तो आपके यहाँ वंश वृद्धि हो सकती है। बार बार कान पकड़ करके पितरों के निमित्त अमावस्या के दिन विशेष पूजन अर्चन करना होता है, तब जाकर के माफी मिलती है, अन्यथा माफी नहीं मिलती है। तो ये थी पितरों के ऊपर आप बहुत गहराई से रिसर्च जो हमने किया वो अब हम आपको और आगे ले चलते हैं। एक संकेत और बताते हैं कि घर में यदि लंबे समय तक ला इलाज बीमारियां लग जाती हो, पैसे खर्च होने लगते हैं, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट पर इन्वेस्टिगेशन कराते रहते हो और दवाई खाने के बावजूद भी बीमारियों पर नियंत्रण नहीं होता हो, दोस्तों समझ जाओ पितृदोष है। कोई ना कोई प्रेत लगा हुआ है, प्रेत की आत्मा तड़प रही है मुक्ति के लिए, वही बीमारी देती है और आपकी गोली दवाई काम नहीं करती है। घर में पारिवारिक भाइयों और चाचाओं के साथ में भूमि विवाद हो जाए, मामला कोर्ट कचहरी तक चला जाए और लंबे समय तक उसका हल नहीं निकले तो समझ जाओ पितृदोष है। यानी आप बड़े बुजुर्गों की संपत्ति को बेचना चाहते हो, बड़े बुजुर्गों की जमीन जायदाद को बेचना चाहते हो, तो वो बड़े बुजुर्ग जो रहते हैं, पितृ जो रहते हैं, वो संपत्ति को बिकने नहीं देते, इसलिए भाई भाई में विवाद करा देते हैं, चाचा भतीजे में विवाद करा देते हैं और मामला कोर्ट कचहरी तक चला जाता है। और कई बार तो लड़ाई झगड़ा इतना ज़्यादा हो जाता है, संपत्ति विवाद, कि भाई भाई की हत्या कर देता है, भतीजा चाचे की हत्या कर देता है या चाचा भतीजे की हत्या कर देता है। ये और भयंकर पितृदोष की उत्पत्ति करता है। यदि हम कोई कारोबार चलाते हैं, शुरू शुरू में अच्छा पैसा लगाते हैं तो अच्छी सफलता मिलती है, परंतु बाद में कर्जा लेकर के व्यवसाय को चलाना पड़ता है और कर्जे पे कर्जा बढ़ता जाता है, कामकाज घटने लग जाता है, लाख कोशिश करने के बावजूद भी लाभ नहीं होता है, नुकसान पे नुकसान होते लग जाए तो समझ जाओ पितृदोष की उत्पत्ति हो गई है। यदि आपके रिश्तेदार धीरे धीरे आपका साथ देना बंद कर दें, यदि आपके दोस्त वो आपसे दूर रहना प्रारंभ कर दें, आपके जो कष्ट आ रहे हैं उन कष्ट में कोई मदद करने को तैयार न हो, तो समझ जाओ ये भी पितृदोष की उत्पत्ति होती है। तो अच्छे समय में खरीदी गई संपत्ति और पूर्वजों की संपत्ति भी एक एक करके सब बिकने लग जाए, फिर भी हम कर्ज से बाहर नहीं आए, हमारा कामकाज नहीं चले, तो समझ जाओ भयंकर से भयंकर पितृदोष है। यानी कि आपके पितरों के द्वारा कुछ पाप कर्म हो सकता है तंत्र मंत्र करके मर गए हो, हो सकता है किसी की हत्या करके मर गए हो, हो सकता है किसी के पैरों में जगह तंत्र के माध्यम से जकड़न करके मर गए हो, तो ये सब पाप कर्मों का फल आने वाली पीढ़ी को भोगना पड़ता है। तो अच्छे समय के में जो खरीदी थी आपने संपत्ति और पूर्वजों की संपत्ति, जमीन जायदाद, यदि वो एक एक करके आप बेचने लग जाओ तो पितृदोष और बढ़ जाता है। यदि आपके बच्चे भी पढ़ लिख जाने के बावजूद भी यदि कैरियर में सेटल नहीं हो पाए तो उनकी पढ़ाई काम नहीं आती है, तो भी समझ जाओ पितृदोष की उत्पत्ति है। और यदि पूरे परिवार की प्रगति थम जाए, हम देख रहे हैं हमारे पड़ोसी के यहाँ आगे दुनिया चलती जा रही है और आपका घर पीछे होता जाता हो, तो समझ लीजिए कि पितृदोष जागृत हो चुका है। तो पितृदोष बहुत भयंकर दोष होता है, ये सभी दोषों का बाप होता है, बाप।
तो पितृदोष के और भी कई अनेक संकेत होते हैं। अचानक घर में अकाल मृत्यु हो जाए, जवान लड़के की मौत हो जाए, जवान लड़के लड़की आत्महत्या कर ले, घर में महिलाओं लगातार बीमार रहने लग जाए, हर एक दो साल के अंदर किसी न किसी की मृत्यु होने लग जाए, अपने ही घर में हमें रहने से डर लगने लग जाए, अपने ही घर में भूत प्रेत होने का एहसास होने लग जाए और हमें ऐसा लगे बार बार मन में आए कि किसी ने कुछ करा दिया, किसी ने कुछ खिला पिला दिया, किसी ने हमारे पर तंत्र विद्या कर दी, तो समझ जाओ पितृदोष की उत्पत्ति हो गई है। लोग बाग वहम के अंदर जीते हैं, पैसा बर्बाद करते हैं, तांत्रिक लोगों के पास जाते हैं, अघोरी लोगों के पास जाते हैं, पैसा पे पैसा बर्बाद करते जाते हैं और होता कुछ नहीं है। ये सब पितृदोष की वजह से होता है। पितरों की शांति करा लोगे, सब तंत्र ऑटोमेटिकली कट जाएगा। तो तंत्र स्वतः हो जाता है। आपके कुल के पितरों के द्वारा पाप कर्मों का फल भोगने का समय आया और आपके ऊपर तंत्र हो जाता है। आप इल्जाम किसी तांत्रिक के ऊपर लगाते हो, आप इल्जाम किसी अपने प्रतिस्पर्धा वाले व्यक्ति पर लगा देते हो, आप इल्जाम अपने घर परिवार के किसी सदस्य के ऊपर लगा देते हो, अपने पड़ोसी के ऊपर लगा देते हो, अपने चाचा चाची के ऊपर लगा देते हो, अपने भाई के ऊपर लगा देते हो, अपने पिछले जन्म के पाप कर्मों को नहीं देखोगे। तो पितृदोष बहुत सोच समझ करके किसी के ऊपर इल्जाम लगा देना, अन्यथा कष्ट और भुगतने के लिए तैयार रहना है। यदि किसी की अचानक अकाल मौत हो गई तो आप क्यों बोलते हो कि किसी ने मूठ चला दी, किसी ने चौकी चला दी, इसलिए हमारा भाई मर गया? एक ये वहम और दिमाग का कीड़ा होता है ये। और आप सोचते हो किसी ने तंत्र विद्या कर दी, तंत्र विद्या नहीं की, ये सब पितृदोष की ओर सूचना देते हैं। तो पितृदोष के लिए बहुत से उपाय बहुत से लोगों के द्वारा बताए जाते हैं, परंतु सक्सेस नहीं होते हैं, क्योंकि उनका लाभ ही नहीं मिलता। वो उपाय सब उल्टे सीधे उपाय हैं, मतलब कोई शास्त्र सम्मत उपाय है ही नहीं। अपनी मर्जी से जैसा जिसके समझ में आ रहा वैसा उपाय टोने टोट के बताने लग गया। अरे जिसने कभी अनुभव ही नहीं किया कि पितृदोष क्या होता है, वो व्यक्ति भी पितृदोष के ऊपर चिल्लाने लग गया, बोलने लग गया।
तो पितृदोष घर में जब तक सुधार नहीं करोगे तब तक पितृदोष का कोई भी उपाय आपका काम नहीं करेगा। आप चाहे अपने आचरण में आपको परिवर्तन करना है, यानी चरित्रहीनता से दूर होना है, सबसे पहले तो पराई स्त्री के संग नहीं सोना है और घर की स्त्रियों को पराए मर्दों के संग नहीं सोना है। चरित्रहीनता से स्वयं को भी बचाना है, परिवार वालों को भी बचाना है, अन्यथा पितृदोष का कोई भी उपाय कारगर नहीं होगा। शास्त्रों में पितृदोष के लिए बहुत से उपाय दिए गए हैं, आपको वो उपाय करना होंगे, तब जाकर के पितृदोष की शांति होगी। और जो उपाय है वह एक अल्टीमेट उपाय जिसको हम ब्रह्मास्त्र कहते हैं, श्रीमद् भागवत कथा महापुराण, जिसके अंदर अट्ठारह हजार श्लोक हैं, वह सात दिन तक किसी भी पवित्र स्थल पे, पवित्र तीर्थ स्थल पे जहाँ पर नदी हो और ऐसी पितरों के मुक्ति का मार्ग खुला हुआ रहता है, ऐसी जगह जाकर के श्रीमद् भागवत कथा महापुराण कराना है। वहीं पर ही नारायण बलि भी कराना है और वहीं पर ही त्रिपिंडी श्राद्ध भी आपको कराना है। और एक नहीं चार पांच बार कराना पड़ेगा, डिपेंड करता है कि आपके यहाँ पितृदोष कितना भारी है और आपने इस जन्म में कितने पाप कर्म कर लिए। पिछले जन्म के पाप कर्म तो अलग बात हो गई, और इस जन्म में भी यदि पाप कर्म कर लिए, इस जन्म में भी यदि आप चरित्रहीनता की ओर अग्रसर है, इस जन्म में भी आप मांस मदिरा खाते पीते हो, इस जन्म में भी आप अपनी के जो स्त्री है उसके ऊपर हाथ उठाते रहते हो, तो पितृदोष कारगर नहीं होगा। पहले सबसे पहले अपने व्यवहार में आपको परिवर्तन करना होगा, तब जाकर के पितृदोष में बचत होगी, अन्यथा नहीं होगी। हमारे शास्त्रों में बहुत सारे उपाय दिए गए हैं। हम उपाय बीच-बीच में आपको बताते आ रहे हैं कि अमावस्या के दिन सीधा दान देना है, अमावस्या के दिन घर के अंदर साफ सफाई रखना है, अमावस्या के दिन घर के जाले साफ करो, अमावस्या के दिन नमक के पानी से पोंछा लगाना है, अमावस्या के दिन किसी बड़े बुजुर्ग ब्राह्मण को जो मंदिर में सेवा करता हो उसको घर पे बुला करके विधिवत उसको षट रस से युक्त भोजन कराना, मीठा भोजन कराना, कड़वा भोजन कराना, तला गला भोजन कराना, चरखा भोजन कराना, खीर पूड़ी खिलाना, ये ऐसे इस प्रकार का भोजन कराना होता है। और अपनी साधन श्रद्धा के अनुसार दान धर्म करना होता है। गायों को हरा चारा खिलाना होता है। और जो मैं बोलता हूँ पंचदेव, पंचबली, गायों को भोजन दो, कुत्तों को भोजन देना होता है, पक्षियों को भोजन देना होता है, मछलियों को भोजन देना होता है, चींटियों को भोजन देना होता है। ये यदि आप लगातार करते रहते हैं और अपनी स्वयं की ज़मीन के ऊपर पीपल का वृक्ष लगा करके उसकी रक्षा करते हैं, उसको बढ़ाते हैं, तो भी पितृदोष की कमी होती है। <clears throat> पितृदोष के लिए जो उपाय हैं, उन उपाय को सही तरीके से किया जाए। अब किसी को ज्ञान नहीं, अनाड़ी पंडित जी आपने पकड़ लिए और पितृदोष के लिए आपने भागवत जी करा ली, परंतु कोई असर नहीं होगा, क्योंकि पितृदोष के लिए जो किताब पढ़ना चाहिए थी वो किताब विधि विधान से नहीं पढ़ी गई, आधी अधूरी किताब पढ़ ली उनने और आपको बोल दिया किताब पूरी पढ़ दी। तो ईमानदार पंडित जी होना चाहिए पढ़ने वाला, और जो पूजा कराने वाले पंडित जी होते हैं, पितृदोष की, तर्पण की, पिंडदान की, हवन कराने वाले होते हैं, वो सब संध्या वंदन करने वाले होना चाहिए, <coughs> तो ही आपकी ये भागवत जी लागू होगी। ये ब्राह्मण आजकल संध्या वंदन नहीं करते हैं, गायत्री की माला जप नहीं करते हैं, ऐसे पंडित जी को तो आपको भागवत जी के लिए बुलाना ही नहीं है। तो आपको पहले पूछना होगा जिससे भी भागवत जी कराएँ कि वो संध्या वंदन करता है या नहीं करता है। यदि संध्या वंदन नहीं करता है तो उसको आपको भागवत जी का पाठ नहीं करवाना है और नहीं भागवत जी के निमित्त पूजन अर्चन करवाना है। पितरों के निमित्त पूजन अर्चन लगेगा ही नहीं जब तक कि वो गायत्री की माला विधि विधान से न करे। जो संध्या वंदन के जो नियम होते हैं उन नियमों को पालन करने वाले ब्राह्मण से ही कराना है। बहुत से मनुष्य हमें मिलते हैं कि साहब आपने कहा था भागवत जी करा लो, तो हमने भागवत जी करा ली पितरों के निमित्त, परंतु कुछ नहीं हुआ, साल भर हो गया, कोई असर ही नहीं दिख रहा। पितृ वैसे ही सपने में आ रहे हैं, वैसे ही सांप दिख रहा है हमें। तो हम उनसे यही कहते हैं कि आपने कौन से पंडित जी पकड़ लिए थे? तो पंडित जी भी ऐसे पकड़ना है जो मनुष्य सुबह शाम संध्या वंदन करके ही भोजन करता हो, जो गायत्री की माला जप करता हो, श्री हरि विष्णु जी का जप तप करता हो, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करता हो, ऐसे ब्राह्मण बालकों से या ब्राह्मण व्यक्ति से भागवत जी कराना है, और जो नियम कानून को जानता हो। हर किसी ब्राह्मण से आपको भागवत जी नहीं कराना है, हर किसी ब्राह्मण से आपको पिंडदान तर्पण नहीं कराना है। ये भी सबसे बड़ी गलती इस पूजा में होती है। और फिर कहते कि साहब हमने पूजा करा ली परंतु पूजा सफल नहीं हुई। इसका यही कारण होता है कि पूजा सफल नहीं होती है। <clears throat> अब हम आते हैं और आगे चलते हैं, गहराई में जाना होगा। जितने कुएं में उतरेंगे उतने ज़्यादा आपको इसमें सीप और मोती प्राप्त होंगे। अब पितृदोष के लिए दान, पुण्य, यज्ञ, पूजा पाठ आदि शास्त्रों में विधान है और ये सब प्रामाणिक और कारगर हैं।
जीवन में बहुत से लोग इन उपायों का पालन भी करते हैं, पर अधिकतर लोगों के जीवन में इन उपाय को करने के बावजूद भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो अपने स्वयं के और परिवार के सदस्य स्वयं अपने आचार विचार व्यवहार में परिवर्तन नहीं करते। यानी शराब पीना बंद नहीं करेंगे, मांस खाना बंद नहीं करेंगे, स्त्री पर हाथ उठाना बंद नहीं करेंगे, स्त्री को गाली देना बंद नहीं करेंगे, चरित्रहीनता बंद नहीं करेंगे, तो फिर ये पितृ की शांति के लिए जो कोई भी पूजा पाठ की जाए वह पूजा पाठ सफल नहीं होती है। इसीलिए क्योंकि घर में कोई सुधार नहीं हो पाता है तो जिंदगी में पितृदोष जो है एक तरीके से मारक का काम करता है। तो सबसे पहले अपने आचार विचार व्यवहार को बदलें। जब तक अच्छे बदलाव नहीं आएंगे तब तक पितृदोष के द्वारा पितृदोष की की गई पूजा कोई सफल नहीं होगी। यदि कोई मनुष्य छल कपट धोखा करता हो, बात बात पर झूठ बोलता हो, बात बात पर गाली देता हो, चीखता चिल्लाता हो, बात बात पर गुस्सा करता हो, तो पितृदोष के प्रभाव में और बढ़ोतरी होती है। यानी मैं आपको क्या बोल रहा हूं कि मनुष्य को जितने भी ऐब हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, तृष्णा, राग, द्वेष, इन सबसे मुक्त होकर के जब तक वो साधु रूप, सन्यासी रूप, संतोष वाला रूप स्वीकार नहीं करेगा, तब तक पितृदोष की शांति नहीं हो सकती। चाहे कितनी ही पूजा करा लो, कितने ही दान धर्म कर लो, कुछ नहीं होगा। यानी मनुष्य को सहनशील बनना पड़ेगा, मनुष्य को धैर्यवान बनना पड़ेगा, मनुष्य को क्षमावान बनना पड़ेगा। और बहुत सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह आ रही है कि पितृदोष की वजह से लड़का हो या लड़की हो, उसका विवाह नहीं होता है, तो वह अपनी शरीर की आवश्यकता की पूर्ति के लिए विपरीत लिंगी से शारीरिक संबंध बनाकर अपने शरीर का पतन कर लेता है। यदि वो ऐसा करता रहता हो तो भी पितृदोष की की गई पूजा सफल नहीं होती है। पहले तो खुद के प्रति ईमानदार रहिए, फिर आप वफादार रहिए। यानी चरित्रहीनता तो छोड़ना ही छोड़ना पड़ेगी, शराब छोड़ना पड़ेगी, मांस खाना छोड़ना पड़ेगा, अंडे खाना छोड़ना पड़ेंगे, झूठ बोलना छोड़ना पड़ेगा, तब जाकर के पितृदोष के की गई पूजा सफल होगी, अन्यथा नहीं होगी।
तो अब आपको करना क्या है? एक तो दूसरों की मदद करना है, दूसरों के प्रति कल्याण की भावना रखना है और दूसरों की खुशियों में और खुशियों को बढ़ाना है। तो जिस जगह हम खुशियाँ प्रदान करेंगे, खुशियाँ बढ़ाएँगे, पितृदोष का दुष्प्रभाव धीरे धीरे कम हो जाएगा। और वास्तु दोष वाले मकान में भी नहीं रहना चाहिए। जब पितृदोष होता है तो मनुष्य वास्तु दोष वाले मकान में रहने के लिए चला जाता है, क्योंकि पितृ उसे बर्बाद कब करेंगे? जब वो गलती करेगा। तो ईशान कोण के अंदर भगवान का पूजन स्थल होना चाहिए, अग्नि कोण के अंदर रसोई घर होना चाहिए। यदि आपके घर में ये दोनों विपरीत अवस्था में है या किसी अन्य जगह है तो निश्चित तौर से इसे वास्तु दोष कहा जाता है। अग्नि कोण के अंदर किचन होना चाहिए, पूरब दिशा की ओर मुंह होना चाहिए बनाने वाले का, और ईशान कोण जो होता है ये देवी देवताओं का स्थान होता है, वहाँ पर केवल पूजा का स्थान होना चाहिए, वहाँ लेटरिन बाथरूम नहीं होना चाहिए और रसोई घर भी नहीं होनी चाहिए। यदि है तो मान के चले आपके यहाँ पर पितृदोष की उत्पत्ति है। तो पितृदोष से मुक्ति जरूर मिलती है, परंतु आप अपना आचार विचार व्यवहार को परिवर्तन करें, परिवार के व्यक्ति भी करें और ज्योतिषी उपाय भी करें, पितृदोष निवारण यंत्र की पूजन अर्चन भी करें। फिर पहले यंत्र को खरीदें, लें, उसके अंदर प्राण प्रतिष्ठा कराएं और फिर उस यंत्र को सभी व्यक्ति अपने अपने पास रखें और रोजाना पूजन करें। कुछ मंत्र होते हैं पितृदोष की शांति के, मंत्र का भी जप करें और ब्राह्मण से भी मंत्रों का जप कराएं, परंतु ब्राह्मण ऐसा होना चाहिए जो संध्या करता हो। तो ज्योतिष के उपाय के साथ साथ आपको प्रैक्टिकल उपाय भी साथ साथ करें और वास्तु का अवश्य ध्यान रखें, वास्तु शांति पूजन अवश्य करें और जो समय समय पे बहुत से छोटे मोटे ज्योतिषियों के द्वारा जो सलाह दी जाती है उनका भी पालन करें। और बहुत से उपाय आपको इधर उधर यूट्यूब के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से प्राप्त हो जाते हैं, उनको भी करें, परंतु उल्टे सीधे उपाय नहीं करना चाहिए। हर अमावस्या के दिन शिवजी मंदिर में जाकर पितरों के नाम से देसी घी का दीपक जलाना चाहिए और अपने पितरों की सदगति की कामना के भोलेनाथ से करना चाहिए। उनकी गलती, उनने जो गलती की है, पितरों ने जो गलती की है, उनकी गलती की माफ़ी मांगना चाहिए। हर अमावस्या को शाम को पीतल के लोटे में गंगा जल और पानी के साथ काले तिल और फूल उसमें मिला करके, डाल करके, दक्षिण दिशा में मुंह करके अपने पितरों से, अपने जीवन से दुख दूर करने की प्रार्थना करने के लिए जल अर्पण करना चाहिए। इसमें सब समय का अवश्य ध्यान रखें, टाइम इसमें निश्चित है।
हर अमावस्या की शाम को, ये शाम शब्द यहाँ पे प्रयोग किया गया है, यानी शाम को ही आपको देना, सूर्य अस्त हो उसके पहले पहले। हर अमावस्या को खीर बना करके कौवों को खिलाना चाहिए, क्योंकि कौवे भी पितरों का ही प्रतीक होती है। हर अमावस्या को खाने पीने की वस्तुएँ गरीब लोगों में बांटना चाहिए, वृद्ध व्यक्तियों में बांटना चाहिए, और घर में यदि कोई वास्तु दोष हो तो वास्तु दोष को सुधारना चाहिए। और भी बहुत सारे सटीक उपाय हैं पितृदोष की शांति के लिए, पितृदोष के शमन करने के लिए, पितरों को प्रसन्न करने के लिए और पितरों के द्वारा किए गए पाप कर्मों का शमन करने के लिए। जैसा पाप कर्म करके गए हैं उसी प्रकार से उसकी प्रायश्चित पूजा होती है, परिहार पूजा होती है। यदि आप पितृदोष की मुक्ति कराना चाहते हो, पितृदोष से पितरों को मुक्त करना चाहते हो, आप भी खुशहाल रहना चाहते हो, तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल पे आप संपर्क कर सकते हैं। Seven nine eight seven two three seven double eight five और nine eight nine three one two eight zero four seven और seven six four nine eight six two seven one two ये नंबर हैं। इन पर आप अपना पूरा नाम, पूरा पता, phone number, mobile number, pin code number देते हुए आप संपर्क करें। कृपया फ़ोन नहीं लगाएं, व्हाट्सएप पर संदेश देकर के उचित समय लेकर के आप अपने घर के पितृदोष को रिमूव करवा सकते हो। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। पितृदोष निवारण यंत्र भी आता है, पितृदोष निवारण तावीज़ भी आता है, काल सब दोष निवारण यंत्र भी आता है और तावीज़ भी आता है, लाकेट भी आता है। आप चाहें तो ये प्राप्त कर सकते हैं। देवराधा ट्रस्ट पर वर्तमान में उपलब्ध है। जब भी कोई ऐसा पितृदोष होता है तो राहु केतु विशेष तौर से प्रभावी हो जाते हैं। तो राहु केतु को शांत करने के लिए भी एक स्पेशल हमने लॉकेट तैयार किया है। आप चाहें तो वो लॉकेट भी हमसे परचेज कर सकते हैं। उसके बहुत अच्छे रिजल्ट सामने आए हैं। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। पितृदोष की शांति के ऊपर एक किताब भी लिखी गई है। आप चाहें तो वह किताब भी देव राधा ट्रस्ट से उचित दक्षिणा देकर के प्राप्त कर सकते हैं। जीवन में संघर्ष क्यों किताब का नाम है। वह किताब भी आप मंगवा करके आप अपनी पितृदोष, प्रेत दोष, इसकी शांति के निमित्त क्या क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कब करना चाहिए, कौन से नक्षत्र में करना चाहिए, कौन से दिन करना चाहिए और कौन सी तिथि में करना चाहिए, सब चीज़ उसके अंदर लिखी हुई है। हमारे द्वारा <clears throat> आप लोगों के लिए कष्ट कम से कम आए, आप उन चीज़ों को समझें और अपने कष्टों को कम करें। इस कार्य के लिए हम सतत प्रयासरत हैं, आगे भी रहेंगे कि आपके जीवन में खुशहाली आए, आपके जीवन में समृद्धि आए, आपके जीवन में वंश वृद्धि हो, ऐसी कामना हम माँ जगत जननी से करते रहते हैं और उसके निमित्त समय समय पर बहुत सारे उपाय आपको बताते रहते हैं।
यदि आप उपाय खुद कर सकते हो तो करें, नहीं कर सकते हो तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप संपर्क करके उन उपायों को कराने के लिए एक्सपर्ट पंडितों के माध्यम से, एक्सपर्ट ब्राह्मण देवताओं के माध्यम से आप अपने शत्रुओं का नाश कर सकते हो, पितृदोष का समन कर सकते हो। यदि आपके यहाँ बच्चे पैदा नहीं हो रहे हो और कोई दोष है पितृदोष के अलावा भी, तो उन दोषों के लिए भी विशेष पूजन पाठ देव राधा ट्रस्ट के माध्यम से कराई जाती है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। ओम पितृदेवाय नमो नमः। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। इस मंत्र की रोजाना पांच माला हर मनुष्य को जप करना चाहिए जो पितृ दोष से पीड़ित है। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। ओम सर्वपितृभ्यो प्रसन्न भव। ओम सर्वपितृभ्यो नमः। ओम पितृवंशाय विद्महे प्रति तामहाय प्रतीतामहाय च धीमहि तन्नो पितृ प्रचोदयात्। तो ये मंत्र हैं। ऐसे तो ओम ह्रीं श्रीं क्लीं स्वधा देव्ये नमः। स्वधा भी पितरों की पत्नी का नाम है जो पितरों तक भविष्य पहुंचाने का काम करती है। तो इस प्रकार से आप पितरों के निमित्त <clears throat> पूजन अर्चन करके, उनको प्रसन्न करके, जप करके, दान धर्म करके आप पितरों की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। ओम देवताभ्य पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः। तो इस प्रकार से आपको यह मंत्र भी यदि गुरु के माध्यम से लेना हो तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से संपर्क करके आप ये मंत्र विधि विधान से अमावस्या के दिन प्राप्त कर सकते हैं, परंतु फ़ोन पर यह मंत्र नहीं दिए जाते हैं, प्रत्यक्ष आकर के ही यह मंत्र आपको प्राप्त करना होता है। ओम पितृगणा विद्महे जगत धारणी धीमहि तन्नो पितृ प्रचोदयात्। यह पितरों की शांति के लिए पितृ गायत्री मंत्र है, इसका भी जप करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और दशांश हवन घी से, खीर से करने से भी पितृ प्रसन्न होते हैं। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। 7987237885 पर यदि आप कोई भी प्रश्न करना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं, केवल व्हाट्सएप पर संदेश देकर के, कृपया फोन नहीं लगाएं। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, जय श्री महाकाल महाराज। हमने किताब का नाम बताया है जीवन में संघर्ष क्यों।
यदि ये किताब आपको लेना है और यदि आप कोई कोड नंबर बताते हो जो आज हम आपको बोलने जा रहे हैं, तो यह किताब आपको केवल और केवल चार सौ पचास रुपये में यह किताब दी जा सकती है कोड नंबर बताने पर। और आज का जो कोड नंबर है वह है सात नवंबर दो हज़ार तेईस एक बजे। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।